Hello guys, welcome to the Masala Stories. आज हम बनाएंगे बिल्कुल ही चटपटा नाश्ता जो फटाफट तैयार होता है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमारे घर में जो भी अवेलेबल आटे हों उन सबको मिला लें। यहाँ पे मैंने बेसन, आटा, मैदा, चावल का आटा और सूजी को बराबर मात्रा में ले लिया है। आपके पास जो भी हो उन सभी को बराबर मात्रा में ले लें। उसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी अजवाइन मिलाएं। साथ ही साथ उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से मिक्स करें और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए उसका एक डो तैयार कर लेंगे। डो ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, क्योंकि सूजी डाली है तो वो भी पानी एब्जॉर्ब करती है। और अच्छे से मिक्स करते हुए डो बनाकर इसको हम ढक कर लगभग 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारा आटा सेट होता है हम मसाला तैयार करते हैं। तो एक कटोरी बॉयल चना लें और उसमें थोड़ा सा अदरक और एक से दो हरी मिर्ची डालकर अच्छे से पीस लें। और अब एक पैन में एक चम्मच तेल डालें, उसमें राई, ज़ीरा, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी और आधा चम्मच अमचूर और थोड़ा सा गरम मसाला डालकर अच्छे से मिक्स करते हुए उसमें एक कप बॉयल आलू या एक मीडियम साइज़ का आलू डालकर अच्छे से मिक्स करें और अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा नमक डालें और जो चने हमने पीसे हुए हैं उसको अच्छे से मिलाते हुए एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लें ताकि मसाला अच्छे से चने और आलू में मिक्स हो जाए। और साथ ही साथ इसमें नमक हमें अपने टेस्ट के अनुसार ही डालना है। तो अब हमारा मसाला तैयार है, तो इसको हम अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और आधा नींबू का रस मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इस मिश्रण को एक प्लेट या बाउल में निकाल के रखेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। तो गैस बंद कर देंगे और ये सारा मसाला एक बाउल में निकाल लेते हैं। जब तक हमारा मसाला ठंडा हो रहा है हम डो को एक सा करके उसकी लोई बना लेंगे। गाइस, ये वाली रेसिपी कचौड़ी कहिए, इसको नया नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है। जो भी आप बनाएंगे एक बार तो बार-बार बनाने का मन करेगा। तो सबसे पहले इसको एक हमने पतली पूड़ी की तरह बेल लिया है और जो मसाला हमने तैयार किया है उसको उस रोटी या पूड़ी के ऊपर अच्छे से फैला लेंगे। एक पतली लेयर लगा लेंगे चारों तरफ से। आलू की वजह से ये अच्छे से चिपक जाएगा। और अब हम इसको धीरे-धीरे रोल करते हुए पूरा एक बड़ी सी रोल तैयार करेंगे और छोटे-छोटे बराबर मात्रा में पीस कट कर लेंगे और हाथों से दबाते हुए सारे पीस इसी तरह से तैयार कर लेंगे।
अब हमारी ये जो हमने लोई बनाई है ये सब फ्राई करने के लिए तैयार है गाइस। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है और उसमें धीमी आंच पर इन सभी को फ्राई होएंगे और दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई करते हुए ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब इसी मिश्रण से हम इसको कचौड़ी के रूप में भी बना सकते हैं। उसके लिए मैंने छोटी-छोटी पूड़ी जैसी बेल ली है और थोड़ा सा मसाला भरकर उसको कचौड़ी के शेप में बना लिया है। तो आप भी इस तरह से एक ही तरह के मिश्रण से दो तरह की रेसिपी बना सकते हैं। तो मैंने छोटी सी पूड़ी बेली, देखा आपने, और उसमें ये मसाला भर के हाथों से चारों तरफ से अच्छे से प्रेस करते हुए दबा लेना है। इसमें बेलन नहीं चलाना आप, नहीं तो ये खुल जाएगी। तो इसी तरह से हमने अपनी सारी कचौरियाँ तैयार कर ली हैं और इनको भी हम तेल में धीमी आंच पे ब्राउन होने तक दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप ये एक बार ये रेसिपी बना कर देखिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.